तो फ्रेंड्स गुड इवनिंग कैसे आप सभी? और अभी बज गए हैं शाम के साढ़े पाँच। मैंने अपने लिए थोड़ा सा नाश्ता जो है ना वो तैयार किया है।
Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। तो जी ये जो वीडियो है ये है फ्राइडे की इवनिंग से। तो अभी है ना शाम का टाइम हो रहा है, तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ चाय। और मतलब आज ना मैं ये बाल वाल ना इसलिए खोली रखी थी, पता नहीं क्यों मेरा सिर ना दर्द हो रहा था। तो आज मुझे पूरे दिन हो गए मैं ऐसे ही करके बैठी हुई हूँ। आज बाल वॉश नहीं किए हैं, बस ऐसे ही मैंने तेल लगाया है, थोड़ा सा बालों में ऑयल किया है, क्योंकि मैं थोड़ी बहुत तेल लगा लेती हूँ ना तो सिर ना ठीक हो जाता है। तो इसलिए अभी मैं बाल ऐसे खुले रखी हूँ, और अगर बांध लेती हूँ ना तो बहुत ज़्यादा दर्द सा होने लगता है। तो इसलिए ना अभी बस मैं शाम की जो चाय है वो बना रही हूँ। और अभी यहाँ पर आ, मतलब देखिए कितना अच्छा क्लीन जो है किचन मेरी रहती है। सुबह जो काम कर लेती हूँ ना तो फिर एक भी कुछ भी यहाँ किचन जो है ना आ, बिल्कुल भी गंदी नहीं होती है, क्योंकि दोपहर तक मेरे सारे काम ना ऑलमोस्ट हो ही जाते हैं। और सुबह सुबह सारे काम कर लो ना तो एक यही आदत रहती है।
इसलिए सारे काम ना बिना किसी टेंशन के इजी तरीके से मैनेज हो जाते हैं। अगर सारा रूटीन अगर एक बार में सेट हो जाए ना तो सच में काम ना बहुत आसानी से हो जाता है और इतना ज़्यादा बोझ टाइप में नहीं लगता है। तो बस कोशिश यही करती हूँ मैं।
तो अभी ना सुबह सुबह ना मेरा रोज़ काम सुबह के टाइम में जो मैं काम करना स्टार्ट कर देती हूँ ना तो फिर काम मेरे सुबह से तो बारह बजे तक ना कंप्लीट हो जाते हैं। और फिर उसके बाद मैं अपना और भी काम जो है वो एडिटिंग का वो करती हूँ। और फिर कार्तिक का भी और भी काम होते हैं, जैसे कार्तिक को नहलाना धुलाना। तो कभी-कभी ना हर दो तीन दिन में मैं उसको नहलाती हूँ अभी भी, क्योंकि वो ठीक से नहीं नहाता है अच्छे से, जल्दी जल्दी में आ जाएगा नहा के और ऐसे करता है, तो इसलिए मैं उसको ज़रूर से नहलाती हूँ। तो ये भी एक काम होता है।
तो फ्रेंड्स गुड इवनिंग, कैसे आप सभी? और अभी बज गए हैं शाम के साढ़े पाँच। मैंने अपने लिए थोड़ा सा नाश्ता जो है ना वो तैयार किया है। तो ये मैंने बिना ऑयल के पकोड़े बनाए हैं, आलू, प्याज और अजवाइन के पत्ते के, साथ में चाय भी है। तो मौसम अच्छा था इसलिए मैंने बनाए हैं। इसकी रेसिपी मैं <laughs> शेयर करना भूल गई इसमें, चलो किसी और दिन बनाऊंगी तो आप लोगों से शेयर करूंगी। जब तक ये ठंडे हो रहे हैं तब तक मैं कर लेती हूँ ये वाला काम। इतने सारे कपड़े हैं धोकर, पता नहीं क्यों आजकल ना हर दो तीन दिन में ऐसे इकट्ठे हो जाते हैं।
तो ये कपड़े जो है ना वो फोल्ड कर ले रही हूँ।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा टीवी का नॉइज़ आ रहा था, टीवी की जो आवाज़ है ना, टीवी चल रही थी तो उसका नॉइज़ आ रहा था, तो इसीलिए मुझे यहाँ पर है ना अपनी जो रियल आवाज़ है वो म्यूट करनी पड़ी और आप लोगों से मैं बात भी कर रही थी। आ, बस यही साड़ी के बारे में कि आ, साड़ी के ब्लाउजेज़ मुझे स्टिच करने हैं, सिलवाने हैं और इसीलिए इतनी सारी जो अभी ना मैं कुछ दिनों से ना साड़ी साड़ी ही पहन रही हूँ, अच्छी लगती हैं क्योंकि कभी-कभी ना, कभी-कभी क्या, कभी एक दो तीन दिनों ना मन भी करता है, क्योंकि ऐसे तो बहुत सारी रखी रह जाएंगी, मेरे पास इतनी सारी साड़ी हैं तो सारी रखी रह जाएंगी, मैं पहन ही नहीं पाऊँगी, तो इसीलिए मैं वही आप लोगों को बता रही थी। जब मैंने चाय बनाई थी ना तभी मैंने एक नाश्ता भी बनाया था, पर वो नाश्ता मैं आप लोगों से शेयर नहीं कर पाई। तो अब मैं बनाऊंगी ना दोबारा से फिर कभी, तो आप लोगों से शेयर ज़रूर करूंगी। वो इसलिए करूंगी क्योंकि पता है ये जो मैंने पकोड़े बनाए ना, सच में बिना फ्राई किए, और वो एक आता है ना इलेक्ट्रिक वाला जो क्या बोलते हैं उसको, वो बिना ऑयल का उसमें खाना बन जाता है, उसका नाम नहीं आ रहा मुझे, आप लोग बताना। वो एक मतलब पकोड़े वकोड़े कुछ भी उसमें आ, मतलब हो जाता है वैसा ही टाइप में। हम अगर हमारे पास नहीं भी है ना तो हम उसका घर पे भी कुछ आ, दूसरे तरीके से जुगाड़ करके कुछ मतलब आ, वो करके ना बना सकते हैं। तो वैसे ही मैंने कोशिश की थी, मैंने सोचा गैस पे ही बना लेते हैं, तो बिना ऑयल के और इतने अच्छे पकोड़े सच में, वो भी आलू प्याज के, और मैंने अप्पे में बनाए थे, बहुत ही टेस्टी बने थे। और ये ज़्यादा मेरे कार्तिक ने है आ, वो खाए हैं। तो अभी आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ, ये थोड़ा सा जो क्लिप है ना आगे पीछे हो गई है, तो अभी देखिएगा। तो बस कपड़े मैं फ़ोल्ड करने लगी थी और उसके बाद ये मैंने आज चाय बनाई है और पकोड़े। तो देखिए ये है ना, मैं सिर्फ अभी थोड़े से लेकर आई हूँ और अंदर और रखी हैं। तो मैंने सोचा क्या पता कार्तिक खाता है कि नहीं इस तरीके के, क्योंकि वो ऐसे वाले पकोड़े ना खाता नहीं है। तो इसमें मैंने अजवाइन की जो पत्तियां हैं मेरे घर पे लगी हुई हैं, फ्री वाली <laughs> मतलब मैंने लगाई हैं, तो इतनी सारी हो गई ना, उसी के मैंने बनाए।
और उसके आलू प्याज बारीक कट करके और डाले थे। तो मैंने थोड़े ही बनाए थे और मैं कोशिश करती हूँ कि कोई चीज़ अगर मैं बना रही हूँ तो थोड़ी ही करके बनाऊँ। क्या पता किसी को पसंद आती है या नहीं आती, इससे क्या होता है ना ना नुकसान होता है, ना कोई चीज़ वेस्ट होती है तो अफसोस भी नहीं होता है। इसीलिए मैं बहुत कम क्वांटिटी में बनाती हूँ। तो मैंने ना अप्पे पैन में बनाए थे और इतने बिल्कुल कम ऑयल में और थोड़े से ही बनाए थे। बारह जो उसका वो रहता है ना अप्पे, बारह कैबिनेट जो टाइप में होते हैं तो उतने भी नहीं बने थे, आठ ही बन पाए थे। तो फिर देखिए कार्तिक ना इतने अच्छे से खा रहा था, सच में मैंने तो दो ही खाए थे और फिर हाँ मैंने सोचा ये और ना मांगे, इसलिए मैंने नहीं खाए। फिर मैंने कहा चलो ये खा ले, शाम का नाश्ता जो है कभी कभार तो ये करता है, नहीं तो शाम को तो नाश्ता कार्तिक ना करता ही नहीं है। मैं तो थोड़ा बहुत कर लेती हूँ शाम के टाइम, कुछ भी ले लेती हूँ क्योंकि भूख लगाती है। और आज पता नहीं कैसे खा रहा, मुझे बड़ी खुशी हो रही थी कि चलो कुछ तो चीज़ है ऐसी जो पसंद आई है मेरे कार्तिक को, वरना तो ये ऐसे ही करता है। तो अभी ना खेल के आया था, फिर उसके बाद खा रहा है और अभी बोल रहा मम्मी थोड़ी सा और खेलूँगा। तो मैंने कहा चलो ठीक है खेल लो। तो अभी आ, मैं यहाँ पर चाय पी रही हूँ और हम लोग देख रहे हैं एक मूवी। रोज़ हम लोगों की है ना मतलब टीवी चालू हो जाती है तो मूवी लगा लेते हैं, तो बढ़िया से मूवी देखते रहते हैं हम दोनों, कार्तिक और मैं। और बीच बीच में कुछ कुछ काम जो है वो करते भी रहते हैं, ऐसा काम होता है। तो बस यहाँ पर ना कार्तिक अपना जो है नाश्ता कर रहा है। अच्छा एक चीज़ और मैंने इसमें किया है कि ये जो है ना कार्तिक इसमें से कोई भी चीज़ निकाल कर अलग नहीं रख रहा है, क्योंकि क्या हुआ मैंने हर चीज़ ना बारीक कट करके डाली थी, बिल्कुल उसको पता ही नहीं लगने दी कि इसमें प्याज है और मिर्ची है, क्योंकि प्याज अक्सर कार्तिक हर चीज़ से निकाल निकाल के अलग करता है। तो इस तरीके से मैंने डाले कि वो पूरा ही खा लिया उसने, बिल्कुल भी नहीं निकाला कुछ भी। तो बस यहाँ देखिए नाश्ता वगैरह करने के बाद हो गया था फिर रात का टाइम, और फिर मैंने पानी वानी भरा, पौधों को पानी दिया, पूरा पानी भरा। इसी में हाँ टाइम हो जाता है, थोड़े बहुत कपड़े रहते हैं तो वो भी मैं धो लेती हूँ उसी टाइम पे। और उसके बाद यहाँ पर ये मैं खाना बना रही हूँ। तो बस फटाफट से मैंने सोचा चलो खाना बना लेती हूँ, और नौ साढ़े आठ बजे नौ बजे से मैं खाना बनाना स्टार्ट कर देती हूँ। थोड़ा अब जल्दी बना लेती हूँ, पहले तो नौ बजे से स्टार्ट करती थी, मतलब साढ़े आठ से शुरू कर देती हूँ। तो सब्ज़ी जो है मेरी बन गई थी, अभी रोटियाँ बस मुझे बनाना बाकी है, तो रोटियाँ बनानी है और उसके बाद ना फिर मैं सबको खाना दे दूँगी।
अच्छा मेरी एक यही कोशिश रहती है सबसे ज़्यादा आप लोग जानते ही हैं कि मैं कोई भी चीज़ ऐसी बनाती हूँ कि मेरी फैमिली को पसंद आ जाए और बड़े शौक़ से खा ले तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि चलो आज पसंद तो किए। क्योंकि है ना, खाने के मामले में ना मेरे हस्बैंड भी बहुत सी चीज़ें नहीं खाते हैं, कार्तिक भी हाँ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं खाता है। तो मैं ना उन चीज़ों को जो नहीं खाते हैं जो चीज़ें तो उन चीज़ों का एक्सपेरिमेंट करके मैं कुछ ना कुछ इस तरीके से बना देती हूँ ताकि ये लोग खा लें और पता भी ना चले। तो बहुत ज़्यादा मतलब हो जाता है, मेरे साथ भी ऐसा ही होता है खाने के मामले में, ख़ासकर स्पेशली कार्तिक के साथ। क्योंकि अभी भी मेरा कार्तिक ना बहुत सी सब्ज़ियाँ नहीं खाता है, लेकिन मैं धीरे धीरे उसको इतनी कोशिश कर रही हूँ कि वो खाने लगे और उसको इस तरीके से बना के देती हूँ कि पता ही ना चले कि मैंने इसमें क्या सब्ज़ी डाली और क्या नहीं। तो ना आजकल थोड़ी थोड़ी ना अब खाने भी लग तो देखिए यहाँ पर ना मेरी रोटियाँ जो है वो बन गई है और आज मैंने आ, खाना में बनाया है आलू बरी की सब्ज़ी रोटी और चावल का चावल दोपहर का रखा ही था। अभी ना कुछ दिनों से हम लोग रात में चावल नहीं बनाते हैं क्योंकि दोपहर का रखा रहता है थोड़ी बहुत तो वो खा लेते हैं नहीं तो कोई ज़रूरी भी नहीं है रोटी में ही काम चल जाता है। तो सब्ज़ी मैंने बना ली है और यहाँ पर रोटी भी बनी गई है। और बस मेरे हस्बैंड आ गए थे तो बोल रहे थे खाना वाना बन गया है तो चलो खाएँ। तो मैंने कहा बस दो रोटी और रह गई है, बस ये बना लेती हूँ। तो बस रोटी बनाने के बाद सबको मैं खाना दे दूँगी और आज का जो वीडियो है मैं इसी के साथ एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फैमिली दोस्तों के साथ। और चैनल पर न्यू आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से करके जाइएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।